हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। इस वीडियो में बात करने वाले हैं CS Executive के ओल्ड सिलेबस के दो सब्जेक्ट्स के बारे में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, that is CMA and FSM। CMA and FSM बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपको भी पता है सेकंड ग्रुप पास करने के लिए इस दो सब्जेक्ट में बहुत ही ज़बरदस्त आपकी पकड़ होनी चाहिए। और आपको पता है दिसंबर 24 की जो एक्स्ट्रा अटैम्प्ट आपको मिली है ये आपके लिए संजीवनी बूटी का काम कर सकती है अगर आप इसको प्रॉपरली यूटिलाइज करें तो। अब आपकी इच्छा पे डिपेंड करता है कि आप ये जो अटेम्प्ट आपको एक्स्ट्रा मिली है दिसंबर 24 वाली, ठीक है, ओल्ड सिलेबस की, अब आप इसको किस तरीके से इनकैश करते हो, ठीक है जी। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे CMA और FSM का किस तरीके से आपको स्ट्रेटेजी अपनानी चाहिए, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम से मैक्सिमम, मतलब कम से कम आप 120 मार्क्स का दोनों में टारगेट लेकर चलिए, बहुत इजीली स्कोर किए जा सकते हैं। और इंस्टीट्यूट आपको पता है इस समय मार्क्स दे भी रही है, मार्क्स आ भी रहे हैं, ठीक है, ओल्ड सिलेबस में एज एक्सपेक्टेड जो स्टूडेंट्स के हैं, ठीक है। और इसी स्पेशल ओकेशन पर आपको CMA plus FSM का कंप्लीट कॉम्बो मिलने जा रहा है सिर्फ फोर ट्रिपल नाइन में। फोर ट्रिपल नाइन में आपको कंप्लीट आपको दोनों सब्जेक्ट मिल जाएंगे, ठीक है, और high quality video lecture unlimited views के साथ, ठीक है। दिसंबर तक की आपकी वैलिडिटी होएगी और डाउट सेशन होंगे, एमसीक्यू आपके कंप्लीट होंगे, ठीक है, बढ़िया तरीके से। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। अगर आप कंप्लीट ग्रुप की भी क्लासेस बाय करना चाहते हैं वो आपको सिर्फ सेवन फोर डबल नाइन में अवेलेबल हो जाएगी। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, लिंक पर डायरेक्टली क्लिक करके बाय कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं CMA FSM के बारे में कि अगर हम देखिए CMA में आपको पता है अगर अच्छे स्कोर करना है तो CMA में दो अगर यूनिट हैं उसमें से जो कुछ टॉपिक है इजी इजी वाले, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए कॉर्पोरेट अकाउंटिंग में आपका तकरीबन 30 नंबर का जो पोर्शन है वो कंपनी अकाउंट का, जो share capital, debenture, buyback, redemption of preference share, bonus and right share, ESOP, underwriting, ये वो चैप्टर हैं जिनमें थ्योरी सारी की सारी कंपनी लॉ वाली आ जाती है, थ्योरी सारी कंपनी लॉ वाली आ जाती है। प्रैक्टिकल आपको कुछ छोटे छोटे चैप्टर के क्वेश्चन आ जाते हैं, जैसे कि एग्जांपल के तौर पर आपके अंडरराइटिंग का तो एक दो क्वेश्चन प्रैक्टिकल आ जाते हैं, शेयर कैपिटल के फोर फीचर री इशू वाले क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है, बोनस एंड राइट शेयर के ऊपर छोटा सा क्वेश्चन आ सकता है, डिबेंचर के ऊपर 2 से 3 क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, ठीक है, और तकरीबन 15 से 20 नंबर की कंपनी लॉ वाली थ्योरी होती है जो बहुत ईजिली आराम से स्कोर किए जा सकते हैं।
ठीक है। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चैप्टर जिनमें से अच्छा खासा पेपर आता है, जैसे कि आपका कैश फ्लो हो गया, रेशो हो गया, मार्जिनल कॉस्टिंग हो गया, बजटरी कंट्रोल हो गया, ठीक है। उसके बाद आपका यहाँ पर हमारा हो जाता है कुछ कंसोलिडेशन के हैं, कंसोलिडेशन की, ठीक है, जिस हिसाब से एफर्ट है उस हिसाब से रिटर्न नहीं है तो मैं इसको भी नहीं जोड़ूंगा, ठीक है। मार्जिनल कॉस्टिंग हो गया, कैश फ्लो, रेशियो, बजटरी और आपका कॉस्ट ऑडिट हो गया आपका, इसी में ही लगा लीजिए आप, ठीक है। तो, तो ये चैप्टर जिनमें प्रैक्टिकल आपको अच्छे खासे आते हैं, कैश फ्लो में प्रैक्टिकल आता है, रेशियो में भी आता है, मार्जिनल कॉस्टिंग में भी तकरीबन चार से पाँच क्वेश्चन मिनिमम प्रैक्टिकल आ जाते हैं। बजटरी कंट्रोल में, कॉस्ट ऑडिट में थ्योरी आपको आ जाती है तीन से चार क्वेश्चन की, ठीक है। तो ये आपका कॉर्पोरेट और मैनेजमेंट अकाउंटिंग का हो गया। एफएसएम में अगर मैं बात करूं, एफएसएम में सबसे जो अच्छा, जो आसान, जो आप within three to five days, maximum seven days strategic management का जो पोर्शन है वहाँ आप अपने चालीस नंबर गारंटेड कर सकते हो। चालीस नंबर अपने बिल्कुल सेफ एंड सिक्योर कर सकते हो गिनती के four to seven days max to max, ठीक है। उसके बाद आपकी आप एफएम की बात करें, एफएम में आपके जो छोटे छोटे से चैप्टर हैं लाइक लीवरेज, आपका dividend policy, cost of capital, ठीक है, इन्वेंट्री मैनेजमेंट, उसके बाद आपका हो गया पांचवा पोर्टफोलियो, ठीक है, और आपका छवें नंबर पे कैपिटल स्ट्रक्चर, ठीक है। कैपिटल स्ट्रक्चर थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों के लिए, लीवरेज प्रैक्टिकल और थ्योरी दोनों के लिए, कॉन्सेप्चुअल जो फॉर्मुलेशन है प्लस उसके बेस पर जो कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो हो गया। उसके बाद आपका dividend policy, dividend policy practical तो है ही है, जो उसी से ही थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आ जाते हैं। कॉस्ट ऑफ कैपिटल में छोटे छोटे cost of debt, equity, preference है ना, कॉस्ट ऑफ रिटेन अर्निंग, उसके बेस पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूं इन्वेंट्री, इन्वेंट्री में आपको दो से पाँच क्वेश्चन जरूर आएंगे, पोर्टफोलियो में भी दो से तीन क्वेश्चन जरूर आएंगे, कैपिटल स्ट्रक्चर में भी, ठीक है ना। तो मतलब आपको थोड़ा सा प्लान करके अच्छे तरीके से चलना होगा जिससे आपके आराम से इजीली स्कोर हो सकते हैं, ठीक है ना। कोई ज़्यादा एफर्ट ना लगाए बिना बहुत ही नॉर्मल वे में नॉर्मल प्रोसीजर फॉलो करते हुए आपके।
CMA plus FSM दोनों को आप टाइम दीजिए एटलीस्ट 55% और 45% टाइम दीजिए CMSL और ECBL को, EBCL को, ठीक है, जिससे एक्चुअली में आपके मार्क्स बहुत ज़बरदस्त आएंगे, रिजल्ट आपका बहुत ज़बरदस्त निकलेगा। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए इतना ही। जो बच्चे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, और क्लासेस बाय करने के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा।